बिश्मिलमाद रहाई मसलमनीकूं वीवर् सब्र्जिंबानीच मेंट उर्फ रिंग इसके पासे । दोनों साइड ब्राबर करते हुए इसको डबल फोल करेंगे इस्तरा से फोल करने के बाद आव हम सुई की मतसे इसको स्टेच करेंगे इस्तरा से लंबा टांका लगाते हुए इसको स्लाई करेंगे दोनों लेत तार से पेलाबर रूखंगे और इसको स्लाए कर देंगे साथ ही सारा रिंग रहें कि रोल करते होां इसको फोल करेंगेcussion और इसके साथ ही स्लाइए करेंगे एक ही ठेट से यह सारे पारीम हम स्लाइग कर लेंगे इस तरह से कि पूरे रिंग हम इसे तरह से स्लाइग करेंगा कि इस तरह से यह फिलावर बरनाना बहुत ही एजी है और बना हुआ फिलावर बहुत ही Bye है इस तरह के है रिंग बाजार से मिल जाते हैं मुpline कलर ने मिल जाते हैं मुतलिव डिजाइन स्टाइल में मिल जाते बड़े चोटे जिस तठाटे बी आपने लेने हँ उस यह स्थाब से आप यह रिंग खरीथ कर चपको स्ट्रह के फ्लावर बना सकते हैं कि यह फिलावर मुफ स्थारय जाते हैं इस तरह का फिलावर हम दो कलर में तीन कलर में चाड़ कलर में और मुफ लिका कर बना सकते हैं हर सकते है इस तरह इसको प्रोने के बाद इस तरह से बैले वाले रिंग के साथ मुला देंगे और इसके अच्छे से पक्का कर लेंगे इस तरह से धागे को खांच कर अच्छे से इसको पक्का करेंगे कि वीडियो को अंतक वाज करना दा कि आपको अच्छे से समझाएं मुकंबल फिलावर बनाने के बाद बहुत ही खुश्व सोरत है इस तरह के फिलावर बना कर हम हेर बैंड बना सकते हैं कि हमेद करते हूं आपको आज की वीडियो बहुत ही पसंदा ही अगर वीडियो पसंदा ही तो लाइक शेयर हो सब्सक्राइब जरूर करना कमेंड करके बताना आपको मेरी ये वीडियो क्या सी लगी है और मुजीद आप मेरे चैम पड़किया देखना चाहते हैं मकंबल बन में याडियो के ओपर ये बिलियो कलर का मोठी लगा रहें अबर आप चाहिए तो इस पर रेड़ भी लगा सकते हैं और भी कुल कलर लगा सकते हूं कि इस तरह से मोठी लगाने के बाद ये बहुत ही खुपसूरत फ्लावर त्यार हो गया है कि बहुत ही खुपसूरत ये फ्लावर त्यार हो गया है ऐसे ही दागे को पका करेंगे वो कटिंग काट देंग एक फ्लावर हमने यलो कलर में बनाया है तो दूसरा फ्लावर परपल कलर में बनाया है दूनों बहुत ही खुपसूरत है आप जिस कलर में भी बनाना चाहिए उसी साप से आप रिंग ले ले और इस तरह से देख कर ये फिलावर त्यार करें ये देखें ये फिलावर बहुत ही खुब सुरह त्यार हो गया है